हालो दोस्तों स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल जैक पूर पे आज के इस वीडियो में हम लोग क्लाश 10 का विज्ञान में जीरो टू हीरो बैच कर स्टार्ट कर रहा है जिसमें आप लोगो को बिल्कुल बैसिक से बिल्कुल स्टार्टिंग से आप लोगो को करा जाएगा तो आज के इस वीडियो में हम लोग अब्जेक्टिव का सेट वन देखने वाले हैं इसके बाद से टू सेट त्री जितना भी सेड़ आप लोग लिए ला सकते हैं वो लाया जाएगा तो इसलिए ज़िए ज़िए आप हमारी चैनल पर पहली बार आया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें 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 किसी पदार्त में ऑक्सीजन जुड़ता है यानि कोई रैसानी कभी किरिया होगा और उसमे हम लोग कहते हैं ऑक्सीकरन क्या कहते हैं ऑक्सीकरन कहते हैं जब किसी पदार्त में ऑक्सीजन जुड़ता है रैसानी कभी किरिया के द्वारा तीक है याद रखिएगा अगला सवाल हमारा उस अभी किरिया को क्या कहते हैं जिन में किसी पदार्त में ऑक्सीजन निसकासित होता है तो पहले वाले कोस्टन में oxyajan जोड़ रहा था दूसरे वाले वाले में क्या होगा oxygenूने श्नलाइनली और चला जाएगा तो इसको कौन से अभिकिर्या कहेंगे कि अब कर आध करूं कौन से अभिकिर्या केंगे आध सभी Palука करन के याद रखिएगा मॉस्ट इंपोर्टंट रहेगा आपके एक्जाम के लिए अगले सवह ओले हमारा वह समिकर्ण जो आयनों के बीच अभीकिरिया को परदर्शित करता है क्या कहलाता है यानी duż ऐसी आई समिकर्ण को बताना होता है जबकि दूसरा पदार्थ आउकरित होता है यह आउकरित है इसके spelling सही कर लिजेगा ठीक है यानि एक पदार्थ में तो oxygen जुटेगा दूसरे पदार्थ सो oxygen बाहर निकल जाएगा तो इस रसाइनी कभी किरिया में क्या होता है रेडering कहा जाता है ठीक है रेडॉक्स किरिया उलटा क hits की बताएं आपको इसके definition में कि रेडॉक्स क्रिया ऐसे making dialogue जो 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 आउक्सी करना होगा ठीक है याद रखेएगा इसको अकलर सब क्या है सौसन कैसी रसानी कभी किरिया है आपको बताना है सही जवाब हो जाएगा इसका उस्मा छेपी कैसी हो जाएगा उस्मा छेपी रसाइनी कभी किरिया है याद रखना है सभी को अगला सवाल है हमारा जब हमारे सरीर में भोजन पचता है तो कौन सी रसाइनी कभी किरिया होती है जब हमारे सरीर में भोजन का पाचन हो करो अभी से आंसर को रटने का अभी से आप लोग ऑप्शन पर डइपेंड हो जाओगे तो पिर आप लोग का एकजाम खराब हो जाएगा ठीक है तो काफी समय है तो अभी आप लोग आंसर को रट लो अच्छे से ठीक है ना अगला सवाल हमारा जब दो अभिकारक आईनों की अदला बदली करता है तो उस अभिकरिया को क्या कहते हैं जब दो अभिकारक होगा अभिकारक मतलब क्या होता है जो अभिकरिया में हिस्सा लेता है यानि इस तरह बला और तीर की धर बला उत्पाद हो जाता है ठीक है तो आपसे कह रहा है कि जब दो अभी कारक आईनों की अदला बदली करता है तो उस अभी किरिया को क्या कहते हैं तो उस अभी किरिया को कहते हैं द्विविस्थापन अभी किरिया क्या कहते हैं उस अभी किरिया को हम लोग कहेंगे द्विविस्थापन अभी किरिया ठीक है चलते हैं अगला सवाल पर अगला सवाल देखिए क्या है हमारा जब मैगनेशियम तार को वायू में जलाया जाएगा तो कौन सी रसायनी कभी करिया होगी यारी मैगनिसियम के तार को जब जलाया जाएगा तो कौन सी रसानी का भी किरिया देखने को मिलेगा आपको बताना है सही जब जब हो जाएगा सही हो हो जब जब भोजन उपस्तित कार्बोहेड incubate तूटता है तो कान हमें क्या प्राप्त होता है तो जो हमें पराप्त होगा वो होगा गुलुकोच क्या पराप्त होगा गुलुकोच पराप्त होगा याद रखना है सभी को इसका एक फॉर्मूला भी होता है C6 H12 O6 इसको याद कर लेज़ेगा यह गुलुकोच का फॉर्मूला है कभी कभी आप लोग को यह गुलुकोच ना दे करके यह दे देगा ठीक है तो इसको आप लोग अच्छे से याद रख लेना Next देखे क्या है तामबे पर हरे रंग की परत के चड़ने का क्या कारण है कारण बताना है आपको कि तामबे पर आपने देखा हो अगर तामबे का कोई बडतन होता है उस पर हरा रंग का परत कारण चड़ने जब कोई परत चड़ना तो अगर बात करेगा आपको लोहे का उसके पर चांदी पर केसा से संशार रंग भॉत काले रंग की परत का चड़ना चांदी पे काले रंग की परत चड़ती है तो उसको भी हम लोग क्या बोलते हैं संचारन बोलते हैं याद रखेगा चांदी पे काले रंग की परत चड़ेगी ठीक है संचारन का और कोई एक्जामपल अगर आप से पूछेगा तो लोहे में जं लगना यह संचारन का उधारन है ठीक है याद रखिएगा इसको किसी तत्व के नाम के संचित्र रूप को क्या कहते है यानि कोई भी तत्व है उसका नाम है उसका एक संचित्र रूप होगा उसको क्या कहेंगे तो उसको हम लोग कहेंगे संकेत जैसे हैड्रोजन एक तत्व ह तो hydrogen को हम लोग H से denote कर देते हैं तो यही इसका क्या हो गया? संकेत हो गया ठीक है? याद रखेगा Next है हमारा कि redox अभी किरिया को अन्ने किस नाम से जाना जाता है तो इसको हम लोग उपचयन अभीकिरिया के नाम से जाना जाता है रिडॉक्स अभी क्रिया को उपचेयन, अपचेयन के नाम से भी जाना जाता है अगला सवाल देखें क्या है, चिप्स के पैकेट में कौन सी गैस भरी होती है जो हम लोग खाने पिने वाला समान लेते हैं या पैकेट लेते हैं तो उसमें गैस भरी होती ही ताकि वो खराब ना हो तो कौन सी गैस भरी होती है तो वो नेट्रोजन गैस भरा होता है याद रखियेगा नेक्स्ट है हमारा जब लोहे का एक टुकड़ा कॉपर सल्फेट के विलियन में डाला जाएगा तो क्या होगा जब लोहे की कोई कभी कील का परियोग कर देता है कि लोहे की कील को कॉपर सलफेट के विलियन में डाला जाएगा तो क्या होगा या टुकडा बोले या कील बोले तो सही जवाब होगा विलियन का नीला रंग समाप्त हो जाएगा जो विलियन है आपका उसका जो नीला रंगे वो समाप्त हो जाएगा और हलका हरा हो जाएगा ठीक है याद रखना है तो उमीद करते हैं कि आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो प्लेस वीडियो को लाइक कर दिजिए एक एक लाइक जरूर कीजिए शेर कीजिए सभी दोस्तों को और चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब करके बैल अकन को जरूर दबा लेजिएगा तकि आने वाली हर एक वीडियो को नॉटिफेकरिशन आपके मोबाइल पर चला जाए मिलते हैं अगले वीडियो में तैंक यू